नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम जो है आप लोगों के पॉइंट्स को लेकर के हम बात करेंगे। कुछ लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि आप जो है एट पेपर के बारे में बता रहे हैं कि एट पेपर का एग्जामिनेशन इस इस डेट को है, या फिर जो एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी हुआ है वो फर्जी है। बहुत लोगों ने ये भी बोला है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो पहले डेट शीट आया था उसी डेट शीट को रेक्टिफाई करते हुए यूनिवर्सिटी ने दोबारा से जारी किया है। जो भी डेट्स थे उसमें थोड़ा बहुत चेंजिंग किया गया है। मतलब एक जो डेट आपको लास्ट तीस तारीख का दिख रहा था उसे अब जो है तीन तारीख शिफ्ट कर दिया गया है, ठीक है। ये आपको डेट शीट के अंदर क्लियर देखने को मिलेगा। अब रही बात कि जिनका भी एट्थ पेपर पूरा practical होता है हंड्रेड मार्क्स का, तो उन लोगों ने ये सवाल खड़ा किया कि क्यों दिया गया है इसके अंदर, जबकि हमारा एट्थ पेपर practical होता है। तो आपका एट्थ पेपर practical होता है, is it not mean that कि बाकियों का भी जो है एट्थ पेपर जो है practical होता है, समझे। लाइक हिस्ट्री ऑनर्स वालों का एट्थ पेपर अगर practical नहीं है तो उनके लिए तो वो डेट शीट बनाया जाएगा ना, कि उनके लिए नहीं बनाया जाएगा। तो ये एक कॉमन सेंस की बात है जो कि आपको खुद सोचना चाहिए। और practical का डेट जो है वो आप लोग का अलग से निर्धारित किया जाएगा और practical का परीक्षा आप लोग के गृह महाविद्यालय में लिया जाएगा। यहाँ ये कि आपका जहाँ कहीं भी एडमिशन है वहां पे जाके आपको अपना practical का एग्जामिनेशन देना होगा, लेकिन उससे पहले आप लोग का थ्योरी वाला एग्जामिनेशन हो जाएगा, उसके बाद ही उसका डेट अलग से यूनिवर्सिटी जारी करेगी और आपको practical कॉपी वगैरह लेकर के प्रेजेंट होना पड़ेगा, ठीक है। तो बाकी जितने भी स्टूडेंट्स का है, जैसे कि कॉमर्स का अगर हम बात करें, B.COM में बहुत सारे ऑनर्स पेपर, पेपर्स है, लाइक अकाउंट्स ऑनर्स है, बिजनेस इन्वायरमेंट ऑनर्स है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन ऑनर्स है, फिर जो है आपको कॉर्पोरेट ऑनर्स है। तो इन सभी का जो है पेपर एट्थ या पेपर फाइव सिक्स सेवन एट अगर हम कहें तो ये practical वाला नहीं होता, मतलब न्यूमेरिकल वाला होता है, सॉल्विंग क्वेश्चन वाला होता है, बट उनका जो अलग से कोई practical का कॉपी वॉपी नहीं बनाना होता है। तो उन लोगों के लिए ये डेट शीट बनाया गया है। तो जिनका भी पेपर एट फुल्ली हंड्रेड मार्क्स का practical है, जिसमें कॉपी वगैरह आप लोगों को बनाना पड़ता है, उसका एग्जामिनेशन आपके होम सेंटर पे ही होगा जहां पे आपका एडमिशन हो रखा है, उसके लिए अलग से डेट निकाला जाएगा। इस डेट शीट को आपको फॉलो नहीं करना पड़ेगा, इसलिए प्लीज़ आप लोग इसको लेकर के क्योस नहीं करेंगे और कंफ्यूज नहीं होंगे और बार-बार एक ही कमेंट को जो है नहीं करेंगे। बहुत लोगों ने पर्सनल व्हाट्सएप पे मैसेज करके भी बोला है कि आप जो है एट पेपर के बारे में क्यों बता रहे हैं, तो मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि वो बाकियों के लिए तो है, बाकियों का हो सकता है वो थ्योरी पेपर हो एट पेपर, लेकिन आपके लिए practical है, तो अब आप ये थोड़ी बोल सकते हो डायरेक्टली कि आप जो है उसका क्यों बता रहे हो। तो इसलिए प्लीज़ आप लोग जो इंतज़ार करिएगा, जब भी कभी डेट आएगा हम आपको जो बता देंगे। और किसी प्रकार का अगर आपको सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट करेंगे। साथ ही साथ आप लोग जो है अपने सब्जेक्ट का Question Bank वगैरह जो है परचेस कर लीजिए। Guess पेपर भी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के दिए गए लिंक से परचेस कर सकते हैं। शॉप नाउ कूपन कोड लगाना नहीं भूलेंगे। किसी भी प्रकार की परेशानी होगी तो हमें ईमेल के थ्रू या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।